Welcome you again in this Sachchidanand learning channel. आप देख रहे हैं स्टूडेंट अर्धवार्षिक परीक्षा कक्षा नौ का ये मैथमेटिक इसी वर्ष 2021-22 का पेपर जो कि सेवेंटी मार्क का है। इस पेपर में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबमिट किए गए हैं जो कि जरूर आपके एग्जाम में आने की पूरी पॉसिबिलिटी है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पर दिया गया है कि सभी खंड करने अनिवार्य हैं। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन दिया है करड़ी में पाँच कौन सी संख्या होगी, तो करड़ी में पाँच या करड़ी में तीन ये सब अपरिमेय संख्या होती है, थर्ड विकल्प सही होगा। और दूसरा क्वेश्चन ख का दिया है एक सौ पच्चीस पूरे के टू दी पावर एक बटे तीन, इसको सरल करना है। देखिए जब एक सौ पच्चीस का आप घन करते हैं तो पाँच के घाते तीन गुणित एक बटे तीन हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, इसका आंसर पाँच आएगा। विकल्प फोर्थ सही होगा। ग वाला देखिए five x square minus six plus seven में पदों की संख्या तीन होगी। घ वाला देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है, थर्ड विकल्प सही होगा। और छत्तीस बटे सौ जब इसको आप हल करते हैं तो ये शांत दशमलव आता है, अशांत तो उसे कहते हैं जो कि कटे न बराबर लगातार चलता रहे। च वाला देखें पाँच एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक में एक्स घाते तीन का गुणांक पूछ रहा है, तो यहाँ पर देखें एक्स के घाते तीन के पहले पाँच है, यानी कि पाँच का गुणा किया गया है, एक्स घाते तीन का जो गुणांक होगा पाँच होगा, थर्ड विकल्प सही है। क्वेश्चन नंबर टू देखें, क्वेश्चन नंबर टू का देखें समीकरण क का है two x plus three y बराबर छः, तो a x plus b y plus c is equal to zero के रूप में व्यक्त करें तो ए बी सी की वैल्यू पूछ रहा है। जब आप इसको छः को आप लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएं तो माइनस छः हो जाएगा और इस समीकरण से a x plus b y plus c से तुलना करेंगे तो ए की वैल्यू दो और बी की वैल्यू थ्री और सी की वैल्यू माइनस सिक्स आएगी। ख पूछ रहा है सेवेंटी अंश का, सत्तर अंश का कोटिपूरक कोण। देखिए कोटिपूरक कोणों का योगफल नाइन्टी अंश होता है, नब्बे अंश, तो नब्बे में से सत्तर घटा देंगे बीस अंश आएगा। ग का दिए एक सौ पच्चीस बटे आठ पूरे के घाते पावर एक बटे तीन है, इसका मान पूछ रहा है। आप क्या करेंगे एक सौ पच्चीस बटे तीन का घन करिए, पाँच गुणित पाँच गुणित पाँच बटे दो गुणित दो गुणित दो, तो एक बटे तीन इसके भी घात लगाएंगे, यानी पाँच बटे दो पूरे के घाते तीन उसके गुणित एक बटे तीन, तीन से तीन कटेगा जाए पाँच बटे दो इसका आंसर आएगा। दूसरे का घर देखें फिगर दिया हुआ है, यहाँ पर एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, इधर वैल्यू साठ अंश दिया है तो टोटल एक सौ अस्सी होता है, एक सौ अस्सी में से साठ घटाएंगे एक्स का वैल्यू यहाँ पर ये निकल आएगा इस एक्स की वैल्यू। क्वेश्चन नंबर थ्री का क देखें x square plus five x plus छः, इसका द्विघात गुणनखंड से हल कीजिए, एक्स का वर्ग धन बी एक्स धन सी, ए और सी का गुणा करते हैं एक और छः का गुणनखंड ऐसा करें कि पाँच आए, दो गुणित तीन, दो प्लस तीन करके हल कर लें। ख का देखें चार कामा जीरो जो है समीकरण एक्स माइनस दो वाई बराबर चार का हल है या नहीं, तो चार का मतलब ये चार एक्स की वैल्यू है और ये जीरो जो है वाई की वैल्यू होगी, तो एक्स के स्थान पर चार और वाई के स्थान पर जीरो रखकर हल करेंगे तो चार आएगा, अर्थात यह हल है।
ग का देखें P x is equal to एक क्वेश्चन दिया है व्यंजक x square plus five x plus छः, इसमें एक्स के स्थान पर एक रख करके इसको सॉल्व कर लें। टोटल वैल्यू बारह आएगा जब हल करेंगे तो। आगे क्वेश्चन देखें three to the power five into तीन के घाते चार भागे तीन के घाते नौ, तो इतना ऊपर कर दे, तीन घाते नौ नीचे करके इसको सरल कर लें, हल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखें, समीकरण चार एक्स प्लस तीन वाई बराबर के, के में के का मान ज्ञात करना, एक्स की वैल्यू दो और वाई की वैल्यू एक यहाँ पर रखेंगे, चार गुणित दो करिए प्लस तीन गुणित एक कर करेंगे तो के की वैल्यू निकल आएगी। ख का दिया है पाँच करड़ी में तीन गुणित छः करड़ी में तीन को सरल कीजिए। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि करड़ी में करड़ी का ही गुणा होता है, बाहर का बाहर में, करड़ी में करड़ी में करेंगे तो नौ हो जाएगा, नौ का मूल तीन, छः पंचे तीस, तीस में तीन का गुणा कर दीजिए। ग का है ए धन बी धन सी पूरे का होल वर्ग के सूत्र से प्रसार करें, ए धन बी धन सी पूरे का होल स्क्वायर बराबर होता है ए बी का वर्ग धन बी सी का वर्ग धन सी ए का वर्ग प्लस ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन सी का वर्ग। घ का है ये जो व्यंजक दिया है एक्स प्लस एक का भाग दे, भाग देने पर उसका शेषफल जो आएगा वही उसका आंसर होगा। नेक्स्ट फिर इसको इस तरह से हल कर सकते हैं, एक्स प्लस एक बराबर जीरो करके एक्स बराबर माइनस एक आएगा और एक्स की वैल्यू हर जगह रख करके हल कर लें। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये रखे गए हैं, इंपॉर्टेंट है। ग पांचवा का क देखें, दो के घाते दो बटे तीन गुणित दो के घाते एक बटे पाँच। जानते हैं जब संख्या सम होती है या एक ही संख्या होती है तो घातों को सीधे जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर दो घाते दो प्लस दो बटे तीन प्लस एक बटे पाँच दोनों को सॉल्व कर दे, हल हो जाएगा। एक सौ एक पूरे के घाते तीन का सर्वसमिका ए प्लस बी पूरे के घाते तीन का यूज करें, इसको क्या लिखेंगे सौ प्लस एक पूरे के घाते तीन ए धन बी पूरे के घाते तीन के सूत्र से यूज करें। पाँच तथा ग्यारह के बीच तीन परिमेय संख्या ज्ञात करना है। तो जो परिमेय संख्या ए प्लस बी बटे दो का फार्मूला होता है इसके आधार पर इसको सॉल्व कर लें। पचवा का घ देखें, ए द्विघात से हल कर ले, बारह एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस एक, बारह कम बारह, बारह का ऐसा खंड करे सात आए, चार तीन बारह, चार एक्स प्लस तीन एक्स करके गुणनखंड कर लें। छठवां का ख है, क है दो एक्स प्लस एक पूरे के घाते तीन का प्रसार करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ख दिया है, यहाँ पर त्रिभुज बना रखा है, इसमें ए सी और बी सी दोनों बराबर दिए हैं, ए सी बराबर ए डी दिया है और ए बी उभयनिष्ठ है तथा यह जो कोण है C A B is equal to B A D. तो यह जो त्रिभुज है इसमें आप देख रहे हैं त्रिभुज ए सी बी और ए डी बी में ए सी बराबर ए डी के और ए बी बराबर ए बी स्वयं उभयनिष्ठ है तथा कोण देख रहे हैं C A B is equal to B A D. तो तीन दशाएं बराबर हो जाने पर जो दोनों त्रिभुज हैं वो सर्वांगसम हो जाएंगे। छठवां का जीरो पॉइंट सिक्स को पी बटे क्यू यानी ए बटे बी परिमेय संख्या के रूप में इसको दर्शाना है।
पॉइंट सिक्स बटे एक लिख करके ऊपर नीचे जितने स्थान पर दशमलव है उतने का गुणा करें। घ का है थ्री प्लस करणी में थ्री, दूसरे कोष्टक में तीन माइनस करणी में तीन को हल करें। इस किस फार्मूला से हल करेंगे, A square minus B square का सूत्र रखें, आराम से हल हो जाएगा। यानी कि तीन का स्क्वायर माइनस करणी में तीन का वर्ग करेंगे, यानी नौ नौ हो जाएगा, नौ का वर्गमूल तीन आएगा, तीन त्रिका नौ, नौ में से नौ जीरो, टोटल आंसर इसका सिक्स आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, सेवन्थ ये फिगर देख रहे हैं, इसमें एक्स और वाई की वैल्यू पूछ रहा है। यहाँ पर एक्स तो क्या करेंगे, उधर ऊपर का साठ दिया है, टोटल एक सौ अस्सी होता है रेखा के एक कोण का कोण, तो एक सौ अस्सी में से साठ घटाएंगे तो नीचे वाला एक्स मालूम हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ वाई के लिए टोटल इधर एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस घटाएंगे तो कोण यहाँ नीचे मालूम हो जाएगा, फिर जो है एक सौ अस्सी में से फिर उतना घटा दीजिए निकल जाएगा। यानी एक सौ बीस है तो इधर वाला साठ हो जाएगा और टोटल एक सौ अस्सी में से साठ घटाएंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। वैसे भी शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। आ एक्स प्लस वाई बराबर आठ को आलेख खींचना है, तो यहाँ पर अलग अलग वैल्यू रखें। एक्स की वैल्यू जैसे मान लीजिए आप चार रखते हैं तो वाई की भी वैल्यू चार आएगा, तो आप ग्राफ खींचे, एक दो पॉइंट और कंडीशन लिखते हैं, एक्स की वैल्यू पाँच रखें तो वाई की वैल्यू तीन आएगा, फिर उसके लिए आप ग्राफ खींच दें। Question number eight, question number eight का क जो दिया है, देखिए सत्ताईस वाई के घाते तीन प्लस एक सौ पच्चीस जेड के घाते तीन, तो ए घाते तीन धन बी घाते तीन का सूत्र अप्लाई करें तो यहाँ पर तीन सत्ताईस का आप घन करेंगे तो तीन वाई पूरे के घाते तीन प्लस पाँच जेड पूरे के घाते तीन हो जाएगा। फिर वहीं अप्लाई करें, ए घाते तीन धन बी घाते तीन बराबर क्या होता है, कोष्टक में A plus B. So thank you student.